यार देगो ये तो नहीं कह सकते कि यह मैश होगा यह फिर नहीं, लेकिन जैसे आपको पता है कि गोल्बक के बारे मैं आपको बता थे कि वो रेटार्मेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, अपना रेटारमेंट का पूरा एक वो टूर करेंगे, जहांपे वो सूपरस्टार्स के त I challenge goldbug in my return to a retirement match यानि कि मेरा return होगा और goldbug का retirement match होगा ये बाद आपको पताए है जब unless goldbug 12 से www में आया है या फिर पहले वी जब थे वो तो जब WCW की बात हो रहे है तो उस टाइम गया भी राय बेक जब आये थे तो उनके काफ़ी reference दिये जाता है कि भाई यह बंदा काफी गोल्डबॉक से मिलता जुलता है तो ऐसे में अगर गोल्डबॉक का रिटारंड मैच और राइबक का रिटर्न मैच होता है तो यह तो कह सकते हैं कि हाइप जरूर बनेगी रेस्लिंग वर्ल्ड में हलाकि क्लियर यहां से लग रहा है कि डेबल लब यह कुछ ज्यादा क्लारिटी हमको इसके बार में नहीं मिली थी लेकिन गाइस एक सैड अपडेट है ब्राउन सोमन के बार में और वह यह है कि बर्मिंगम अलबामा में गये हैं ब्राउन सोमन और वहां पर डेबल लबली का जो है ना पूरे डॉक्टर से वह वालुएट क करें तो वह कुछ ऐसा नहीं लग रहा कि और वहाई क्या ब्राउन सोमन काम करें तो हो सकता है यह एक ब्रेक वह मच नीडेड भी साविध हो सकता है और जब वह वापस आएंगे तो और भी स्टॉंग तरीके साइंगे एक बात के लिए मैं आपको सॉरी बोलना चाहूंगा तो उसके लिए सौरी आप लोगों से अगली स्टॉरी की तरफ हम लोग चलते हैं और गुंतर ने रिसेंटली अपने एक इंटर्विव के अंदर बात करी ब्रॉक लेस्टनर के साथ मैच करने की युनाटेट किंडम में अभी आपको पता है लंडन में जा रही है डेवल ल यहां पर इसी बारे में बात करते हैं वो उन्होंने इस बात को डिसकस किया कि कैसे अगर ब्रॉक लेस्टनर के साथ मुझे मैच मिलता है जो कि मैं चाहता हूं तो मेरे बहुत अच्छी बात होगी और मेरे क्राउड के सामने यानि कि यानि यानि यानिटेट किंडम में साथ में क्योंकि मैच फैंस के लिए काफे ज्यादा हैं नेक्स के लोग कोडी रोड के बार में बात करते हैं कोडी रोड नो कुझ एक ऐसा काम कर दिया जो कि इससे पहले नहीं किया किसी ने और वह सेम कैलेंडर में दो गेम्स के अंदर फीचर होना आपको पता डॉड इस आप से ओविसली हो गई तभी गेम के अंदर हैं लेकिन यह कुछ-कुछ ऐसी चीज होती है जो पता नहीं होता कैसे हो गई क्योंकि डॉड डॉड के बार में बात करें तो अभी आपको उनका फुचर डिरेक्शन पता ही है ब्रॉक लेस्न के साथ उनको एक और मैच करन है ब्रॉक लेस्न के सामने अभी समर्स्लैम वह जगा बताई जा रही है जहां पर मैच होगा लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि उतने टाइम तक कोडि रोड क्या करने वाले हैं और ब्रॉक लेस्न क्या करेंगे चुलो ब्रॉक लेस्न चुट्टी पर जा सकता आराम से वह त सब्सक्राइब करेंगे तो फिर क्या होगा तो यह देखने वाली बात रही आगे मामलब मस तोने वाला है कोडि रोड के साथ आने वाले साथ ताइम में और रेसल मीन है तक इस बात की तो फूरी-फूरी कैरेंटी है अगर आप कॉनल मैगर को सिरेसली नहीं लेते तो सकते हैं अभी क्योंकि आपको पता है जो एंडेवर है उसके साथ पहले से युफ सी थी अब डेवल बी बे आ गए तो इनके क्रॉस ओवर होने के बहुत सब्सक्राइब कर ने समर्स्लैम के बारे में रोमन रेंज को कांड़ वो चैलेंज था लेकिन उससी बाद उन्होंने सब्सक्राइब करेंगा लेकिन आपको पता है में साइज मैटर नहीं करता है क्योंकि यहां पर चीजे और भी काफ़े सारी अबिलिटी है स्किल्स हो जी तो तुम्हारे पास होनी चीए और अंडर्टेकर की नजरों में वह सारी चीजें हैं कॉनर मेंगर के अंदर तो आने कि मेरे अग्जामपल तो आपको पता हैं किस तरीके के होता है तो अंडर्टेकर ने यह का कि जब मैं घर पर बैठा होता हूं मैं डबल लबली देख रहा होता हूं तो मुझे इतना कोई लगता निया कि मैं कोई चीज मिस कर रहा हूं लेकिन जब मैं एक्च्वल में जाता अभी आपको लेका पड़े वाली क्या बात है, रिटार तो हो गया बंदा आराम से, लेकिन अंडर्टेकर की बॉड़ी थक चुकी है, उनका दिमाग भी भी नहीं थका है कि वो एक मैच जाके रेसल करें रेसलिंग के अंदर, तभी हमने देखा था कि वो जो बोनियार्ड इस चीज में करते हैं यह फिने मुझे कॉमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हो, हम बात करते हैं अलेक्सा ब्लिस के बारे में तो यह पता चला कि उन्हें पनी प्रेगनेंस कि इसका मतलब कि व्व टीव में बहुत टायम तक नहीं आने वाली लेकिन वापस कब जैसे एक साल का कॉंट्रेक्ट था बंदा चाह मेने बाहर रहा तो अब ऐसा नहीं कि एक साल बात जागे खतम उसमें चाह मेने और एड हो जाएंगा तो जैसी मैं बढ़त दूंगी अपना तो उसके बार मेरा मेरी पूरी तयार होगी एकदम से जिम हिट करने की और डबल एक पॉइंट हो सकता एलेक्स अबलेस के करियर का वैसे ही अलड़ी काफे सकस्फुल हैं तो ऐसी कोई टेंशन वाली बात तो है नहीं उनके लिए नेक्स्टोरी मैं इन दबैंक के विनर से रिलेटेड है तो मैंस मैं इन दबैंक लैडर मैच का जो विनर है वो कौन सा सूपरस्टार होगा उसमें इस समय लीडिंग बंदा चल रहा है वो कोई और नहीं बल्कि ऐलेना आइट है देखो अभी मैं एलेना आइट की बार में ने आज सक अब इतना खुल के बात नहीं करी लेकिन परसनली एले नाइट को जब रिंग में देखते हो तो बहुत मजा आता है देखके लेकिन एड़ सेम टाम एक बहुत बड़ा ऐसा ओर्डेंस का ग्रूप है जो कि एलेनाइट के साथ रिलेट नहीं करता कि कौन के साथ कुछ भी बड़ा करने का करना उनके साथ जरूर चाहिए लेकिन वही बात है कि डबल लबली कितनी इची स्टोर लाइन के इंदर एलेनाइट को बुक करती है कि वह फैंस अभी कनेक नहीं कर रहे है वह अच्छी तरीके से कने करने लगे आप लोग मुझे को मतलब क कि आप लिनाइट को किस तरीके से देखते हो एज इन रिंग परफॉर्मर माइक स्किल्स के मामले में काफी अच्छ लेकिन मैं कनक करने वाली चीज़ के बार में बात कर रहा हूं अगली स्टोरी की तरफ हम लोग चलते हो पैट मैकिफी के बार में बात करते है जिन्हों न मैकिफी का रेस्लिंग रिटन आपको इस साल की समर स्लैम के अंदर देखने को मिल जागा एक चोटी सी अपडेट अपैट मैकिफी के बार में अगली स्टोरी रिया रिप्ली से रिलेटेट है से रिलेटेट है मंडे नाइट रॉक अवाला एंगल तो फैंस को हमेशे याद इन यह कहा कि अच्छा निहीं लगा उनको यह देखके और देफिनेटली वह इसके बार में कुछ करेगा जरूर तो हैसा करके यह रिपली यह और काफी अच्छा रगता है को उनके के रिख्टर में रह के बाते करते बहें सुनना यूजियूली मैं परफ़र करता हूँ कि स Superstar जो ring में है वैसी बात ना करें बहार जाके तब थोड़ा और जानने का मौका मिलता है मैं as content creator बात कर रहा हूँ कि फिर और आपको interesting बाते बताने का मौका मिलता है wrestling fan तो बंदा हमेशा character में रहना चाहिए तो यहां से rear reply ने थोड़ा सा अपने character में रहके जो बात है कि इसको सुनने में अच्छा लगा अब देखते हैं क्या scene बनता है कि Seth Rollins के साथ में लगता है बहुत भारी गलती कर दी है Seth Rollins आज की next and final story की हम लोग बात करते हैं सबसे पहले मैं आपको Roman Reigns का यहां ट्वीट दिखाता हूं जहां पर लिखते हैं Tough times made me the travel chief I am today the greatest of all time 1000 days as the undisputed best in the world has to acknowledge me hashtag smackdown उन्होंने undisputed best in the world I think इसले लिखा कोई कि undisputed tag team champions भी हैं तो इसले उन्होंने अपने आपको सबसे अलग करने के लिए बोला इस पर WWE ने reply किया Roman Reigns को quote करके उन्होंने retweet किया और यहां पर लिखते हैं and tomorrow we celebrate और we the one के उन्होंने emoji थो किया अब guys एक बहुत major update है Roman Reigns के बारे में अब मैंने आपको एक दो दिन पहली वीडियो के अंदर बताया था कि WWE का title को merge करने का कोई plan नहीं है इस समय Roman Reigns को भरी website के उपर undisputed WWE Universal Champion दिखाया लेकि Universal Championship अलग है WWE Championship अलग है हाला कि 2-3 महीने पहले हमको यह बात भी सुनने को मिल रही थी कि एक separate title Roman Reigns के लिए लेके आया जाएगा अब इतनी सारी conflicting reports होते कि समझ में कुछ आते नहीं है कि क्या सुन रहा है Fightful की तरफ से यह report आती है कि WWE पूरा एक सेग्मेंट बनाने वाली है जैसे अभी WWE ने ट्वीट भी नहीं क्या वी सेलिब्रेट तो इसका इंडिरेक्ली शायद एक हिंट है एक पुरा सेग्मेंट होने वाला जहांवार podium होगा और Roman Reigns अन्वील करेंगे नई Championship को अब इससे पहले कि आप लोग सोचो वह Championship क्या है तो इसको बता जा रहा है New WWE Universal Championship अब जैको 1000 Days का celebration है वह Universal Championship के लिए और Universal Championship को डिजाइन है वह Blue वाला है तो कावे साथ लोग कहते हैं भाई यह Blue Championship का डिजाइन कैसा है तो फिर शायद जो Universal Championship का डिजाइन है वह चेंज होने वाला है या फिर एक दूसरी possibility यह भी है कि दोनो टाइटल Roman Reigns merge कर देंगे और अपनी नई Championship बनाएंगे जो कि जैसे होता है हर एक superstar अपनी custom Championship लेके आता है तो शायद यह चीज़ WWE Roman Reigns के साथ कर सकती है यह kind of उस चीज को recreate करने वाला moment होगा जो 2013 में रॉक ने नई Championship को डिजाइन को लेकर आया थे उस time पर जभी अभी जो Championship है यह वाली इसको हम लोग विल्कुल भी इस नहीं कर सकते हैं और Bloodline के टेंशन के बारे में तो कल हमको SmackDown में जीज़े पता चलेंगी बागी यह वीडियो अगर आपको अच्छे लिए तो इसे लाइक शेर सब्सक्राब और नोटिफिकेशन बेल को ओन करतो and see you guys in my next video